हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार और हमारे इस वीडियो में आपका। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों वीक फर्स्ट हमने कंप्लीट कर ली है, तो आज की इस वीडियो में हम उसके क्वेश्चन आंसर, सही गलत और खालिस्तान जानेंगे, ठीक है दोस्तों। वीडियो क्लास तो देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों इस वीडियो में जितने भी हमने वीक फर्स्ट में सारे टॉपिक करे हैं उस टॉपिक से सारे क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों आपने वो टॉपिक क्लियर नहीं किया है तो जाके उस टॉपिक को क्लियर कीजिए, ठीक है। वैसे दोस्तों वीक फर्स्ट में ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, आप साथ साथ जो देखेंगे तो इस वीडियो को आप समझ में आएंगे, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है यानी सही गलत है हमारा, सही गलत यानी सही गलत छांटो। तो पहला जो आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे सिलेंडर से गैस रिसाव का पता साबुन के घोल से लगाया जाता है, तो ये आपका सही हो जाएगा। सिलेंडर में जब से दोस्तों लीकिंग लीकेज होती है तो उसको साबुन के घोल से ही पता लगाते हैं, ठीक है। बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए फोम फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए किसका योग करते, प्रयोग करते हैं दोस्तों? सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। मैंने आपको टॉपिक क्लियर करा रखा है। लकड़ी से लगी आग को बुझाने के लिए सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। लकड़ी से लगी आग को किससे बुझाते हैं दोस्तों? हम सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर से बुझाते हैं, ठीक है। एसिटिलीन तथा प्रोपेन गैस प्रोपेन गैस के भरे सिलेंडर को लिटा कर रखते हैं, तो गलत, इसको खड़ी अवस्था में रखते हैं। बिजली द्वारा चलने वाली मशीनों की अर्थिंग करना आवश्यक है, तो बिल्कुल आवश्यक है, तो सही हो जाएगा। वेल्डिंग के जहरीले धुएं से बचने के लिए वेल्डिंग शॉप ऊपर से खुली हवादार होनी चाहिए, ऊपर से नहीं होनी चाहिए। ऊपर से वो अगर होगी तो बारिश वगैरह आएंगे तो बारिश मशीनों पर गिरेगी और मशीनें खराब हो सकती हैं, ठीक है। ऑक्सीजन गैस के सिलेंडर को हमेशा खड़े रखना चाहिए, तो गलत है। ऑक्सीजन सिलेंडर को लिटा कर रख सकते हैं हम, ठीक है। सिलेंडर वाल्व खोलने के लिए हैमर का प्रयोग करते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। सिलेंडर वाल्व कभी भी हैमर से नहीं खोलना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं, ये हमने आपको करा दिया सही गलत। अब चलते हैं रिक्त स्थान पे। रिक्त स्थान देखिए, तो बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं। एसिटिलीन गैस सिलेंडर को हमेशा खड़ी अवस्था में रखते हैं। ऑक्सीजन गैस सिलेंडर को लिटा कर रखते हैं। सिलेंडर वाल्व खोलने के लिए रेंच का प्रयोग करते हैं, ठीक है। सिलेंडर गैस एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए ट्रॉली का उपयोग करते हैं। करंट से बचने के लिए मशीनों की क्या करते हैं, अर्थिंग करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं क्वेश्चन आंसर, यानी बहु जो फोर आपके बहुविकल्पी होते हैं, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आपके आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, चाहे आप GOVERNMENT JOB के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ITI की कर रहे हो, CITS की कर रहे हो, अप्रेंटिस की कर रहे हो, तो इस तरह से आपके क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, तेल से लगी आग को किससे बुझाते हैं? तो तेल से लगी आग को फोम फायर एक्सटिंग्विशर से बुझाते हैं, ठीक है।
गैस से लगी आग को किससे बुझाते हैं? तो गैस से लगी आग को पानी से बुझाया जाता है। तीसरा आपका दोस्तों बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए किससे करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं, तो मैंने आपको पीछे बताया, ठीक है। तो इसका आंसर आपको देना है Comment Box में, ठीक है। चौथा है आपको लकड़ी से लगी आग को डैश से बुझाते हैं, तो लकड़ी से लगी आग को किससे बुझाते हैं, यही मैंने आपको बता दिया। तो इसका होता है सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर से बुझाते हैं। आर्क वेल्डिंग मशीन, मशीनों से करंट ना लगे इसलिए डैश का प्रयोग करते हैं, तो क्या करते हैं, इसकी अच्छी जो है उचित अर्थिंग करते हैं। आगे दोस्तों गैस लीकेज का जांच करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो साबुन के घोल का पानी का पानी का लीक वाले स्थान पर लगाकर चेक करते हैं, ठीक है। सातवां देखिए, गैस सिलेंडर को हमेशा डैश अवस्था में रखते हैं, तो खड़ी अवस्था में रखते हैं। ग्राइंडिंग करते समय ग्राइंडिंग व्हील डैश होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए दोस्तों, तो ये हो जाएगा, ये उपरोक्त सभी आ जाएगा आंसर आपका, ठीक है। सॉरी दोस्तों, इसका आंसर आप हो जाएगा साइड में खड़े होना चाहिए, ठीक है। आ, ये देखिए दूसरा दोबारा कर देता हूँ। ग्राइंडिंग करते समय ग्राइंडिंग व्हील डैश होना चाहिए, तो ग्राइंडिंग व्हील के हमें क्या होना चाहिए, साइड में खड़े होना चाहिए ताकि उसमें चिंगारी जो निकले हमारे ऊपर ना आए। नौवां क्वेश्चन आपका, ग्राइंडिंग करते समय डैश का प्रयोग करना चाहिए, तो किसका प्रयोग करेंगे आप, तो ग्राइंडिंग गॉगल्स का प्रयोग करेंगे। वेल्डिंग शॉप में हमेशा पैरों में डैश पहनने चाहिए, चमड़े के जूते पहनने चाहिए आपको। क्या पहनने चाहिए, चमड़े के जूते। वेल्डिंग बूथ की दीवारों का रंग डैश होना चाहिए, तो वेल्डिंग बूथ का दीवारों का रंग कैसा होना चाहिए जिससे रेडिएशन से बचा जा सके, तो इसका रंग होना चाहिए काला, ठीक है। कैसा रंग होना चाहिए, काला रंग होना चाहिए। आगे दोस्तों वेल्डिंग शॉप में ज्वलनशील पदार्थ डैश होने चाहिए, तो वेल्डिंग शॉप के ज्वलनशील पदार्थ कहाँ होने चाहिए, पास में नहीं होने चाहिए। जहरीले धुएँ से बचने के लिए डैश का प्रयोग करना चाहिए, तो जहरीले धुएँ से बचने के लिए हमें सारे चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि फ्यूम फायर, फ्यूम एक्सटिंग्विशर लगा होना चाहिए, अधिक धुएँ पर बाहर चले जाना चाहिए, एग्जॉस्ट फैन भी उसमें होना चाहिए, ठीक है। सेफ्टी गॉगल्स के शीशे का रंग कैसा होता है, तो सेफ्टी गॉगल्स के शीशे का रंग होता है वाइट यानी सफ़ेद, ठीक है। कभी भी आर्क वेल्डिंग ट्रांसफार्मर को डैश नहीं करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए उसको, उपरोक्त सभी इसका भी आंसर आ जाएगा। घसीटना नहीं चाहिए, गीले कपड़े साफ नहीं करना चाहिए, वेल्डिंग के बिल्कुल पास नहीं खड़ा होना चाहिए। प्राथमिक उपचार का अर्थ क्या है, तो प्राथमिक उपचार का क्या अर्थ हो जाएगा, इसका हो जाएगा दुर्घटना होने पर रोगी को अस्पताल ले जाने से पहले उसे तुरंत प्राथमिक चिकित्सा देना ताकि खून आदि ना बहे, वो क्या कहलाती है आपकी प्राथमिक उपचार कहलाती है या प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है। सत्रहवां आपका आ जाएगा दोस्तों, निम्न में से कौन सा वेल्डर का सुरक्षा उपकरण नहीं है, तो कौन सा सुरक्षा उपकरण नहीं है, तो बेंच वाइज जो है सुरक्षा का उपकरण नहीं है, ठीक है। ये तीनों ऑप्शन सही है, बाकी ये गलत है।
वेल्डिंग सुरक्षा उपकरण का कार्य डैश होता है। तो वेल्डिंग सुरक्षा उपकरण का क्या कार्य होता है? उपरोक्त सभी, आग रेडिएशन से सुरक्षा देना, स्पैटर से सुरक्षा देना, टॉक्सिक फ्यूम से सुरक्षा देना। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए 19 क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आग बुझाने का साधन नहीं है? तो कौन सा आग बुझाने का साधन नहीं है? तो ऑक्सीजन गैस सिलेंडर जो है आग बुझाने का साधन नहीं है। निम्न में से निम्न में से प्राथमिक उपचार के साधन है। तो प्राथमिक उपचार के कौन से साधन है आपके? तो ये हो जाएगा डिटॉल, बर्नोल, स्ट्रेचर, ये सारे जो है प्राथमिक उपचार के साधन है। आगे देखिए, निम्न में से आग को बुझाने के काम नहीं आता। तो कौन सा काम नहीं आता? एसिटिलीन गैस सिलेंडर जो है आग बुझाने का काम नहीं आता। फोम फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं। तो फोम फायर एक्सटिंग्विशर को क्या प्रयोग करते हैं? तेल से लगी आग को बुझाने के लिए फोम फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं। आगे देखिए दोस्तों, दुर्घटना से बचा जा सकता है। कैसे दुर्घटना से बचा जा सकता है? तो जॉब, वेल्डिंग मशीन, कार्यस्थल से संबंधित सुरक्षा नियमों का को अपनाकर किससे बचते हैं हम? दुर्घटना से बच सकते हैं। आगे देखिए दोस्तों, twenty four question, twenty four question है, तेल, तेल लगे फर्श को साफ करने के लिए डैश का प्रयोग करते हैं। तो तेल लगे फर्श को साफ करने के लिए लकड़ी का बुरादा का प्रयोग करते हैं। बिजली का करंट लगने पर कारीगर को क्या करना चाहिए? तो बिजली का करंट लगने पर कारीगर को के शरीर को गर्म रखें और शरीर को उसके ढक कर रखें। ठीक है, आगे देखिए, ओवर, ओवरहेड, ओवरहेड वेल्डिंग करते समय वेल्डर को डैश का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। तो ओवरहेड वेल्डिंग करते समय क्या प्रयोग करना चाहिए आपको? हेलमेट का प्रयोग करना चाहिए। आग के त्रिकोण यानी फायर ट्रायंगल में निम्न में से कौन नहीं होता? तो फायर ट्रायंगल होता है आग का, तो कौन सा उसमें नहीं होता? तो उसमें हो जाएगा आपका आग ही नहीं होता उसमें। ठीक है, वेल्डिंग करते समय एसिटिलीन सिलेंडर को रखा जाता है। तो वेल्डिंग करते समय एसिटिलीन सिलेंडर क्या रखते हैं? खड़ा करके रखा जाता है। एप्रन निम्न में से, एप्रन निम्न में से किसके लिए उपयुक्त नहीं है? तो एप्रन किसके लिए उपयुक्त, उपयुक्त नहीं है? तो बिजली के करंट के लिए उपयुक्त, उपयुक्त नहीं है। आगे आपका है, निम्न में से कौन सी वेल्डिंग का लाभ नहीं है? तो निम्न में से कौन सा वेल्डिंग का लाभ नहीं है? अकुशल कारीगर भी सही वेल्डिंग कर लेता है, ये वेल्डिंग का लाभ नहीं है। ठीक है, बिजली के, बिजली की तारों में आग लगने का पर डैश का प्रयोग कभी ना करें। तो बिजली की तारों में आग लगने पर किसका प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो पानी की बाल्टी का प्रयोग कभी भी भूल कर ना करें, नहीं तो दोस्तों आपको बहुत तेज झटका लगेगा, हो सकता है आपकी मृत्यु भी हो जाए। जिंक की परत चढ़ी सीटों पर, सीटों की वेल्डिंग करते समय डैश का प्रयोग कर, अवश्य करना चाहिए। तो किसका प्रयोग करना चाहिए?
फिल्टर मास्क का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। वेल्डिंग करते समय फ्यूजन क्षेत्र को देखने के लिए डैश का प्रयोग करना चाहिए। तो वेल्डिंग करते समय फ्यूजन क्षेत्र को किसका प्रयोग करते हैं हम? वेल्डिंग स्क्रीन का प्रयोग करना चाहिए। गैस वेल्डिंग में गैस को जलाने के लिए प्रयोग करते हैं, तो गैस वेल्डिंग में गैस को जलाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो गैस लाइटर का प्रयोग करते हैं। वेल्डिंग प्रक्रिया में डैश हानि होती है, तो वेल्डिंग प्रक्रिया में क्या हानि होती है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों उपरोक्त सभी। इसमें उच्च तापमान होने से जोड़े जाने वाली धातुओं के यांत्रिक गुणों में परिवर्तन होता है। आर्क वेल्डिंग में अल्ट्रावायलेट किरणें निकलती है, विषैली गैसें व धुआं उत्पन्न होता है। उपरोक्त सभी, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, थर्टी सिक्स देखिए, निम्न में से कौन कौन कारक बिजली का झटका बढ़ाने में मदद करता है? तो इनमें से कौन सा कारक जो है बिजली का झटका बढ़ाने में मदद करता है? तो उपरोक्त सभी आ जाएगा आपका आंसर। व्यक्ति की आयु, फर्श का गीला होना, गीले जूते, ये जो है बिजली का झटका बढ़ाने में मदद करते हैं। आगे दोस्तों क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन विद्युत रोधी सामग्री नहीं है? तो कौन सा विद्युत रोधी सामग्री नहीं है? तो आयरन जो है विद्युत रोधी सामग्री नहीं है। बाकी सूखी लकड़ी आपकी विद्युत रोधी है, रबड़ विद्युत रोधी है, प्लास्टिक विद्युत रोधी है, जिसमें से दोस्तों बिजली का प्रवाह नहीं होता, ठीक है, लेकिन आयरन में से बिजली का प्रवाह होता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको करा दिए थर्टी सेवन क्वेश्चन जो आपके वीक फर्स्ट के क्वेश्चन थे। तो कैसी लगी ये वीडियो? वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.